Asalam O alaikum. आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं स्किन glowing drink. ये आपकी स्किन को फ़ौरन से ग्लोइंग कर देगा। सबकी ख्वाहिश होती है कि उनकी स्किन ग्लो करे, क्लियर नज़र आए, acne free हो। हम लोग अपने फेस पे डिफरेंट किस्म के फेस पैक और डिफरेंट मास्क वगैरह अप्लाई करते रहते हैं, क्लींजर, टोनर, ये सब हम अप्लाई करते हैं। लेकिन अगर हमारी स्किन अंदर से ही हेल्दी नहीं होगी, हमारा स्टमक अपसेट होगा, तो हमारी स्किन भी फ्रेश नज़र नहीं आएगी। तो चलें स्टार्ट करते हैं कि किस तरह से ये instant glowing drink बनाया जाएगा। इसके लिए हमने लिया है दो गिलास पानी। पानी हमने वही इस्तेमाल करना है जो हम पीने के लिए इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद हम इसमें शामिल कर देंगे दो अदद बड़ी इलायची। बड़ी इलायची हमारे स्किन को इवन टोन करती है, हमारे कॉम्प्लेक्शन को फेयर करती है। अगर हमारे स्टमक में कोई प्रॉब्लम होती है कि हमारा डाइजेशन का कोई मसला है, खाना वगैरह हज़म नहीं हो रहा था, उसको भी ये ठीक करती है। और साथ ही साथ हम इसमें शामिल कर देंगे वन टेबल स्पून सौंफ। सौंफ आपकी स्किन पे डार्क स्पॉट्स होने नहीं देती और साथ ही साथ आपकी स्किन पे रिंकल्स को भी ख़त्म करती है। अब जो इसमें थर्ड इंग्रेडिएंट जाएगा वो हम लेंगे पुदीना। मिंट लीव्स हमने इतना लेना है, एक मुट्ठी में जितने हमारे आ जाएंगे हम उतने ही फ्रेश मिंट लीफ यूज़ करेंगे। सौंफ और बड़ी इलायची के पानी को हमने इतना पकाना है कि दो गिलास पानी एक गिलास रह जाए। मीडियम टू लो फ्लेम पे पकाना है। जब हमारा दो गिलास पानी एक गिलास रह जाएगा तो उसके बाद ही हम इसमें मिंट लीव्स को शामिल करेंगे। पहले हमने फ्लेम को ऑफ़ करना है, चूल्हे पे से हमने हटा दिया है अपने इस पानी को और उसके बाद हमने इसमें मिंट लीफ को शामिल कर दिया है। मिंट लीफ डालने के बाद हम इसे बिल्कुल भी नहीं पकाएंगे और उसके बाद हम इसे कवर करके रख देंगे एक से दो घंटे के लिए। पुदीना आपकी एक्नी को ठीक करेगा, आपकी ड्राइनेस को ख़त्म करेगा, आपके फेस से, आपकी बॉडी से मॉइस्चराइज़ अच्छा करेगा ये आपकी बॉडी को, और साथ ही साथ ये आपके हाजमे को भी बहुत अच्छा करेगा। अगर हमारा स्टमक अपसेट है तो आप समझेंगे हमारी स्किन भी उसके साथ साथ अपसेट है। तक हमारी बॉडी अंदर से हेल्दी नहीं होगी तो हमारी स्किन हेल्दी बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगी। ये glowing drink आपके लिए as a moisturiser, as a toner और एज अ क्लींजर काम करेगा। इस ड्रिंक को आपने रात में सोने से पहले पीना है। खाना खाने के दो घंटे बाद आप इसे पीजिएगा। जब आप सोने लगें तो उसी टाइम इसे पीजिए और इसके बाद आपने कुछ भी नहीं खाना है, इसे पीना है और फिर सो जाना है। इस ड्रिंक को आप रेगुलर अपने यूज़ में रखें, आपको अपनी स्किन में खुद ही फ़र्क वाज़ेह साफ़ नज़र आएगा। ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।